दोस्तो हम बनाएंगे फ्राइड आइस के लिए मैंने यहां पर कुकर रखा हुआ है नौने श्टेक है यह अगर आप जाएं तर नौर्मल कुकर में भी बना सकते हैं इसमें मैंने यहां स्वाड डाला है क्योंकि हमारी क्वांटरी चावल की जाना है यहां पर मैं सिंपल फ् वह गोल्डन हुए तो मैंने इसमें अब तेज पत्तर डाल दिया उनको थोड़ा सा चलाएंगे अब हमें इसमें डालेंगे अधर लैसुन बारिक कटा हुआ इसको हलका रूष्ट करेंगे भूनेंगे तेल में थोड़ा सा लाइट होने दार्क होने बार हम इसमें साथ में प्याज डालेंगे वह प्याज को भी हलका भूनेंगे सांथी हम हरी मिर्जी भी डाल देंगे अब हमारी प्याज हलकी भून गई है अब हम इसमें हरी मिर्ची में डाल रहे हैं अब इनको ब्रावन होने तक भूनती रहे हैं यह हमारे मिर्ची सब गूल्डन ब्रावन होगी अब हम इसमें मसाले डाल रहे हैं इसमें हमने मिर्ची और धनिया पावडर गरम मसाला टमाटर डाले कर आप टमाटर हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं क्योंकि हम इसमें निब्बू भी नहीं चोड़ सकते और इसमें हमने थोड़ी सी हल्दी भी डाली दोस्तों अब हम इसमें आलू डाल रहे हैं जो आपने पहले से ही वारी काट के धोके रख लिये थे इसमें हमने दो आलू लिये हैं सरफ अलू हमने अच्छे से मसाले में थोड़ा सा भूने अब इसमें हम चावल डाल रहे हैं जो हमने देड काटोरी मेजरमेंट के हिसाब से लिए थे बड़ी काटोरी है मेरी अब इसी हिसाब से मैं इसमें पानी डालूँगी मैंने डेड काटोरी चावल लिये हैं तो मैं इसमें तीन काटोरी पानी डालूँगी तो यह बिल्कुल खिले के लिए बनेंगे हम बहुत ही जादा साधिस्ट बनते हैं अब हम स्वादन सा नमक डालेंगे यहां पर आपने रैट मैंने यहां पर इस रैट चिली पावडर इसमें अच्छा डाला है क्योंकि तीखाज चैट पटा बनेगा और धनिया पावडर भी हमें इसके साथ ही डाल देंगे इससे इसका फ्लेवर हमारे चावलों के साथ आ आप डालना चाहें तो आप बाद में भी डाल सकते हैं जब हमारे चावल बिल्कुल रेटी होगा है हमने इस रहसे में दोस्तियां लगवाई है हम देख सकते हैं आपको लग रहा हो गई थोड़े कम खेले बने लेकिन ऐसा नहीं है अभी इनकी सीखनी है जैसे ही यह ठंड अगर आप मेरे वीडियो पसंदा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आपको प्रेसे रहे हैं दोस्तों यह मेरे फ्राइराइस टीबुल तयार है अच्छा दनी नहीं